डूरेंड कप में FC गोवा ने इंडियन एरपोर्स को एक सुन्दे से हराया इसी जीत के साथ FC गोवा का खाता खुला FC गोवा की दो मेचों में ये पहली जीत है वहीं इंडियन एरपोर्स की ये पहली हार FC Gova के लिए मेच का एकमातर गोल मेच के आठवे मिनिट में विलाइटी एम ने किया वहीं इंडियन एरफोर्स के और से कोई भी गोल नहीं हुआ FC Gova को इस मेच में दो कॉर्णर मिले वहीं इंडियन एरफोर्स को तेरा कॉर्णर मिले इसी जीद के साथ FC Gova पॉइंट्स टेबल में नमबर दो पे पहुंचा वहीं नमबर एक पे मौमडा नैसी का बीज है